Hello friends, SG exam YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ICAR की काउंसलिंग स्टार्ट होने वाली है और सबसे बड़ा आपके दिमाग में यही सवाल होगा कि सर काउंसलिंग कब से स्टार्ट हो रही है। तो देखिए, मैं आपको लोगों को पहले से बता दूं कि यहाँ पर थ्री नवंबर टू फाइव नवंबर तक आपकी केवल यहाँ पर जो भी है करेक्शन होगा, और वो भी केवल ओनली कैटेगरी करेक्शन हो रहा है। कैटेगरी के अलावा और कोई करेक्शन नहीं हो रहा है। उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो पहले से ऑलरेडी बना चुका हूँ। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, आप देख सकते हैं आपको किस तरह से अपना करेक्शन करना है। दूसरी चीज़, क्या ये करेक्शन सभी बच्चों को करना है? तो देखिए, वहाँ पर डिक्लेरेशन पेज आया है आप लोगों का, यानी सब घोषणा पत्र आपका आया है। तो वहाँ पर मेरे अकॉर्डिंग देखिए, ICAR ने ऐसा कुछ नोटिस नहीं डाला है कि वो सभी बच्चों को करना है या नहीं करना है, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी आप सभी को ये करना चाहिए, क्योंकि जब तक आप वहाँ पर टिक नहीं करेंगे, हो सकता है कि जब तक आप अपना सेल्फ डिक्लेरेशन नहीं देंगे, हो सकता है कि आपकी कैटेगरी में कुछ मिस्टेक हो या फिर आपका रिजल्ट में कुछ हो, तो एक बार आप चेक कर लीजिए। मैं यही कहूँगा कि आप लोगों को, जो भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहा है, उनसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग देख लीजिए, अदरवाइज बाद में कोई प्रॉब्लम हो तो फिर वो थोड़ी सी दिक्कत वाला विषय आपके लोगों के लिए बन जाएगा। इसलिए ये वाला जो करेक्शन है सभी स्टूडेंट्स को करना है। इसकी ऑफिशियल साइट अगर किसी बच्चे को ये मेल प्राप्त भी नहीं हुआ है तो देखिए आपको कुछ नहीं करना है। अगर ये मेल प्राप्त नहीं हुआ है तो आपको ये वाली जो साइट है, इस वाली साइट पे आपको सीधा चले जाना है। जैसे आप इस वाली साइट पे जाएंगे, आपके सामने सीधा एक पेज ओपन हो जाएगा और उस पेज में आपके पास एप्लीकेशन पासवर्ड सिक्योरिटी कोड मांगेगा। तो एप्लीकेशन नंबर आपके पास है ही, पासवर्ड आप जानते ही हैं, आपके खुद के जब आपने फॉर्म भरे थे तब आपके पास पासवर्ड थे ही। अगर नहीं है तो वहाँ से आप फॉरगेट पासवर्ड भी कर सकते हैं और सिक्योरिटी कोड वहीं पर लिखे हुए होते हैं, बार कोड जो भी होते हैं, तो आप उससे भी डाल के अपना कर सकते हैं। लेकिन मैं यही कहूँगा कि थ्री टू फाइव नवंबर के बीच में आपको ये काम कंप्लीट कर लेना है और ये सभी स्टूडेंट्स के लिए करना नेसेसरी है। ICAR ने ऐसा कुछ नहीं कहा है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग सभी स्टूडेंट्स को ये करना चाहिए। अगर आपको चेंज नहीं करना अपनी कैटेगरी तो लास्ट में डिक्लेरेशन के पेज पे टिक करके आपको सीधा सबमिट कर देना है, आपका सक्सेसफुल ऑटोमेटिकली हो जाएगा। और अगर किसी को चेंज करना है तो वो चेंज करके कर दीजिए, अदरवाइज सभी स्टूडेंट्स को ये करना है। और जो आपकी काउंसलिंग है ICAR की, वो फाइव नवंबर के जस्ट बाद अप्रोक्सली सिक्स या सेवन नवंबर को आपकी स्टार्ट हो जाएगी। उसमें सब कुछ जो भी इन्फॉर्मेशन है वो वहाँ से दे दी जाएगी, तो उसके बाद फिर काउंसलिंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी। तो अब काउंसलिंग में ज़्यादा टाइम नहीं है, तो आप लोग ये काम फटाफट से फिनिश कर लीजिए, उसके बाद आपकी काउंसलिंग स्टार्ट होने वाली है।